Chanakya IAS Academy current affairs में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे जन्म और मृत्यु पंजीकरण के बारे में। 13 सितंबर को गृह मंत्रालय ने एक नोटिस जारी करके बताया कि 1 अक्टूबर 2023 से जन्म और मृत्यु पंजीकरण अधिनियम 2023 लागू हो रहा है। इस नियम में कहा गया है कि सभी नागरिकों को बर्थ और डेथ के लिए रजिस्ट्रेशन करवाना अनिवार्य हो जाएगा। अब हम बात करेंगे जन्म और मृत्यु पंजीकरण संशोधन अधिनियम 2023 के बारे में। जन्म और मृत्यु पंजीकरण संशोधन अधिनियम 2023 जो डिजिटल जन्म प्रमाण पत्र का मार्ग प्रशस्त करता है और यह 1 अक्टूबर से लागू होगा। डिजिटल जन्म प्रमाण पत्र शैक्षणिक संस्थानों में प्रवेश, ड्राइविंग लाइसेंस, सरकारी नौकरियों, पासपोर्ट या आधार के लिए आवेदन, मतदाता नामांकन और विवाह के लिए पंजीकरण और अन्य के लिए उपयोग किया जाने वाला एक एकल दस्तावेज होगा। केंद्रीकृत डेटाबेस राष्ट्रीय जनसंख्या रजिस्टर यानी कि एनपीआर, राशन कार्ड, संपत्ति पंजीकरण और मतदाता सूची को भी अपडेट करेगा। उन्हें केंद्र के पोर्टल पर पंजीकृत किया जाएगा। संशोधित कानून विभिन्न सेवाओं के लिए एकल दस्तावेज के रूप में जन्म प्रमाण पत्र के उपयोग का मार्ग प्रशस्त करता है। अब हम बात करेंगे इसके आधार से संबंध से। यह अधिनियम सरकार को जन्म पंजीकरण के मामले में यदि उपलब्ध हो तो माता-पिता और सूचना देने वाले की आधार संख्या एकत्र करने के लिए अधिकृत करता है। वर्तमान में माता-पिता सीआरएस के माध्यम से उत्पन्न नवजात शिशु के जन्म प्रमाण पत्र के लिए स्वेच्छा से आधार संख्या प्रदान करते हैं। 31 मार्च तक 138.72 करोड़ की अनुमानित आबादी के लिए आधार की संतृप्ति 93% है। अगर एनपीआर और डेटा शेयरिंग की बात करें तो एनपीआर, जिसे पहली बार 2010 में संकलित किया गया था और 2015 में घर-घर जाकर गणना के माध्यम से अद्यतन किया गया था, में पहले से ही 119 करोड़ निवासियों का डेटाबेस है। एनपीआर नागरिकता अधिनियम के अनुसार राष्ट्रीय नागरिक रजिस्टर के निर्माण का पहला कदम है। राज्यों के लिए केंद्र के नागरिक पंजीकरण प्रणाली पोर्टल पर जन्म और मृत्यु का पंजीकरण करना और आरजीआई के साथ डेटा साझा करना अनिवार्य होगा, जो केंद्रीय गृह मंत्रालय के तहत कार्य करता है। अगर हम बात करें कि ये Birth Certificate कहाँ-कहाँ काम आएगा, तो जन्म और मृत्यु पंजीकरण संशोधन अधिनियम 2023 के नए नियमों के तहत कई महत्वपूर्ण और ज़्यादातर सरकारी कामों के लिए Birth Certificate Single Document की तरह काम करेगा। इस संशोधन के अनुसार स्कूल या कॉलेज के एडमिशन से लेकर driving licence, voter ID, Aadhaar number, मैरिज सर्टिफिकेट और सरकारी नौकरी तक के लिए सिर्फ एक ही डॉक्यूमेंट की ज़रूरत होगी और वह है Birth Certificate. इस संशोधन के अनुसार गोद लिए गए अनाथ और सेरोगेट बच्चों के लिए पहचान पत्र जारी करना आसान होगा। इसके साथ ही सिंगल माता-पिता या अविवाहित माताओं के बच्चों के लिए भी पंजीकरण प्रक्रिया को आसान बनाने की बात कही गई है। उल्लेखनीय है कि 20 जुलाई से 11 अगस्त तक संसद का मानसून सत्र चला था और इसी दौरान जन्म और मृत्यु पंजीकरण संशोधन विधेयक 2023 संसद में ध्वनिमत से पारित हो गया था। 1 अगस्त को इसे निचले सदन यानी कि Lok Sabha में और 7 अगस्त को उच्च सदन में इस संशोधन को मंजूरी मिली थी। इसके साथ ही आज का हमारा ये विषय यहीं पर समाप्त होता है। हम फिर मिलेंगे एक नए विषय के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद। Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.